आत्म निर्भर भारत हमारे हाँ सांस्त्रों में कहां गया है एशह पंथा यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े है इतनी बड़ी आपडा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक आउसर लेकर आई है मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे है ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उत्नी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के माइने पुरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्म निर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शांती की चिन्ता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विय इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मांती हो वो संस्कृती, वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिस्टित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पढ़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्मिंग के खिराप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानव जीदवग्न को तनाव से मुक्ती दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती अगर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोड दे सवाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जकड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पूर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोड़क्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दीन देखे है हर तरफ सिर्फ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौद की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठखड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल्प शक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल्प शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की ये भगवे इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कौन्टम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्शर एक ऐसा इंफास्ट्रक्शर जो आदुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टिम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बल्कि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोध है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ ये आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तोर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकट से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टना की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सबके जरीए देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज 2020 में देश की विकास यात्रा को 20 लाग्स 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लौज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए है जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वाश्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्ष देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक करना है नई उंचाई देनी है ये रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो ये रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरव और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे ये रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइद करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीज परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्ष परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति उनकी संगर्ष सक्ति का भी दर्षन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने है थेला लगाने वाले है पत्री पर सामान वेचने वाले है जो हमारे स्रमिक साती है जो गरों में काम करने वाले भाई बेहने उन्होंने इस दोरान बहुत कश्ट जेले हैं तपश्या किया है त्याग किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब भी है उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्थिक हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो स्रमीक हो प्रवासी मद्दूर हो पशुपालक हो हमारे मचवारे साती हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तपके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा साथियों कोरोना संगट ने हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग लोकल मार्केट लोकल सप्लाई चेन इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है संगट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरूरत नहीं बलकि हम सबकी जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया उनकी ब्राणिंग की उन पर घर्व किया तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए है इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिदने हैं बलकि उनका घर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात मैसुस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगर किया था ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स दर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रहास्ता लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिन्दगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्द गिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदुरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोक्डाउन का चौथा चराण लोक्डाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्जों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोक्डाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैं से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम सुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सुख है आत्म निर्भरता हमें सुख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोर देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार कर्तव विभाव से सराबोर हो कर्मडता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोग सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपको बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत